Hello friends, welcome to golden. दोस्तों, आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे गोल्ड और सिल्वर के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। और दोस्तों, आप लोग साथ में लाइक और शेयर करके हम लोगों को मोटिवेट भी करते रहिएगा। दोस्तों, अभी हम लोग गोल्ड और सिल्वर के मूवमेंट को समझने के लिए डॉलर इंडेक्स का एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आप लोगों ने वीकली एनालिसिस का वीडियो पूरा देखा है तब जो है हम लोगों ने डिस्कस किया था डॉलर इंडेक्स के डेली चार्ट पे डोजी कैंडल फॉर्म हुआ है, जिसको इंडिसिशन कैंडल भी बोला जाता है। और दोस्तों, हम लोगों ने वीकली एनालिसिस के वीडियो में और कल के वीडियो में डिस्कस किया था आज के ट्रेडिंग सेशन में सीपीआई का डेटा आने वाला है और सीपीआई का डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और दोस्तों, हम लोगों ने डिस्कस किया था अगर सीपीआई का एक्चुअल डेटा फोरकास्ट डेटा से ज़्यादा आता है तब जो है डॉलर इंडेक्स में अपमूव दिख सकता है और उसी हिसाब से गोल्ड और सिल्वर में डाउनफॉल दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों सीपीआई का डेटा रिलीज होने के बाद जो है डॉलर इंडेक्स में अपमूव दिख रहा है और गोल्ड और सिल्वर में डाउनफॉल दिख रहा है। दोस्तों, हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया है यूएस कोर सीपीआई का एक्चुअल डेटा फोरकास्ट डेटा से ज़्यादा आया है और ये डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव न्यूज़ है और उसी हिसाब से गोल्ड और सिल्वर के लिए निगेटिव न्यूज़ है। और दोस्तों, US consumer price index year over year का डेटा भी डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव था और उसी हिसाब से गोल्ड और सिल्वर के लिए निगेटिव था। और उसी हिसाब से दोस्तों गोल्ड और सिल्वर में आज के ट्रेडिंग सेशन में वीकनेस दिख रहा है। और दोस्तों, हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया है आने वाले समय में अगर सिल्वर 73,800 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर देता है और इसके नीचे आवरली कैंडल फॉर्म करता है तब जो है सिल्वर में करेक्शन दिख सकता है। और उसी हिसाब से 73,800 के नीचे 73,200 बनने वाला है फर्स्ट टारगेट। 73,200 के नीचे 72,800 बनने वाला है सेकेंड टारगेट। और अगर प्राइस 72,800 का सपोर्ट भी आने वाले समय में ब्रेक कर देता है तब जो है सिल्वर 72,500 के लेवल पे भी जा सकता है। और दोस्तों, आने वाले समय में अगर सिल्वर 74,200 के ऊपर आवरली कैंडल फॉर्म करता है, तभी जाकर हम लोग हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। और दोस्तों, हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया है, आने वाले समय में अगर गोल्ड 65,200 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर देता है और इसके नीचे आवरली कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है गोल्ड में करेक्शन दिख सकता है। और उसी हिसाब से 65,200 के नीचे 65,000 बनने वाला है फर्स्ट टारगेट, 65,000 के नीचे 64,800 बनने वाला है सेकेंड टारगेट। और आने वाले समय में अगर 64,800 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी ब्रेक हो जाता है, तब जो है गोल्ड 64,500 के लेवल पे भी जा सकता है। तो ये रहा गोल्ड और सिल्वर का कंप्लीट एनालिसिस। आशा करता हूँ आज का एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.